गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट आज हम लोग English का chapter number nine my mother पढ़ेंगे। इस चैप्टर में राइटर ने अपनी मदर के बारे में बहुत कुछ लिखा है ना? और यहाँ पर एक पिक्चर दी गई है, इनमें एक वर्किंग वुमन और एक हाउस वाइफ जो जो काम करती हैं, उसकी पिक्चर आपको यहाँ पर दी गई है। आपकी मम्मी इनमें से क्या क्या काम करती हैं, आपको उस पर टेक करना है, ठीक है? चलिए हम ये चैप्टर पढ़ते हैं। My mother was a remarkable woman we had many servant even a cook but she was always busy looking after the household. She did some cooking at times. Then she would bake cakes and butter cookies, butter biscuits for us. Once she followed a magazine recipe and made tooth powder. <laughs> यहाँ पे राइटर अपनी मम्मी के बारे में बता रहे हैं कि उनकी माँ एक रिमार्केबल वुमन थी मतलब बहुत ही उल्लेखनीय या कहें बहुत ही स्मार्ट वुमन थी, है ना? उनके यहाँ बहुत सारे सर्वेंट थे, है ना? कुक भी था मतलब खाने बनाने वाला भी था। उसके बाद भी उनकी मम्मी पूरे घर के काम में बहुत ज़्यादा बिज़ी रहती थी। उनके घर का काम वो फिर भी करती थी खुद, है ना? उनके लिए खाना भी बनाती थी कई बार, है ना? और वो उनके लिए बेकिंग भी करती थी मतलब बेक करना मतलब केक बनाना, है ना? और बिस्किट्स बनाना, ये जो बनते हैं तो वो बेकिंग से ही बनते हैं ना, बेकिंग टेक्निक से ही बनते हैं, ठीक है? और कई बार वो मैगज़ीन से देखकर और कुछ नुस्खे अपनाती थी। ऐसे ही नुस्खे अपनाकर उन्होंने घर पर टूथ पाउडर बनाया था, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। At another time she made a new kind of fuel for the boiler, a copper vessel for heating water. In summer, she would roll out papad and dry them on the terrace. कई बार उनकी मम्मी बहुत अलग अलग चीज़ें करती थी, है ना? एक बार उन्होंने एक नई तरीके का ईंधन भी बनाया था, है ना? कॉपर वेजल्स मतलब जो तांबे के बर्तन होते हैं उससे उन्होंने पानी गर्म करने के लिए कुछ फ्यूल भी बनाया, है ना? और गर्मी के दिनों में वो पापड़ बनाया करती थी और उसे छत पर सुखाती थी। We children would hoop around and try to help her. हम सब बच्चे थे और उनके आसपास घूमते थे और उनकी हेल्प करते थे। She never said it was a bother but let us do what we can. हम उनकी ज़्यादा मेहनत, हम उनके ज़्यादा हेल्प तो नहीं कर पाते थे, लेकिन और हम उन्हें परेशान भी करते थे, लेकिन उन्होंने कभी इस चीज़ के लिए हमें पर, हमें मना नहीं किया, है ना? मस्ती करने के लिए कभी मना नहीं किया। Mother had several hobbies. One of them was to buy colour picture of God. उनकी मम्मी की बहुत सारी हॉबीज़ थी, उनमें से एक क्या थी कि वो भगवान के कलर वाले कलर करती थी पिक्चर में, है ना? एंड ह्यूमन बिगिन, और लोगों की पिक्चर में भी कलर करती थी। She would dress them up with bit of colour, mirror and beads. How ugly they looked, but in those days they were in fashion. पुराने समय में जो फैशन हुआ करता था वो उनके बारे में बता रहे हैं राइटर हमें, क्या कि वो जो मम्मी ड्रेस पहनती थी उसमें उनके कपड़ों में मिरर लगे होते थे, मोती लगे होते थे, वो बहुत अच्छे दिखते नहीं थे, लेकिन उस समय वही फैशन था, है ना। Mother was good both at tennis and badminton. उनकी मम्मी को टेनिस और बैडमिंटन दोनों वो खेलती थी ना। She also played golf. She was the unbeaten local chess champion. वो अपने एरिए की ऐसी चेस की चैम्पियन थी जिन्हें कोई भी हरा नहीं सकता था। She played a good game of bridge as well at home. We love it when she join us for carrom and card game. वो उनके साथ घर में कार्ड गेम और कैरम भी खेला करती थी। She brought so much life and laughter with her. हम उनके साथ हमें हमारे जीवन में बहुत मज़ा आया, हम बहुत हंसे और वो बहुत ही हंसमुख थी, है ना। इसके आगे का चैप्टर हम आगे नेक्स्ट पीरियड में पढ़ेंगे। अभी तक हमने जितना भी चैप्टर पढ़ा आपको अच्छे से समझ में आया ना बच्चों? नहीं आया हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। Have a nice day.